हेलो गाइस, स्वागत है आपका मेरी एक और न्यू वीडियो में। आज मैं अपनी NS 160 2021 मॉडल का रिव्यू शेयर करने जा रहा हूँ, यानी कि ओनरशिप एक्सपीरियंस। इसे कम से कम मुझे चलाते हुए वन ईयर सिक्स मंथ हो चुके हैं। अभी तक गाड़ी फिट एंड फाइन परफेक्ट चल रही है, अभी तक कोई गाड़ी में प्रॉब्लम नहीं है। तो छः हज़ार कुछ समथिंग मैंने गाड़ी को चला दिया है, लगभग छः हज़ार छः सौ इक्यासी किलोमीटर मैंने टोटल गाड़ी को चला दिया है। तो इतने में गाइस गाड़ी का सब पता लग जाता है, पॉजिटिव और नेगेटिव्स। तो गाइस इसके कुछ पॉजिटिव्स भी है गाड़ी बाइक के और कुछ नेगेटिव्स भी हैं, कुछ अच्छी चीज़ें भी हैं और कुछ बुरी चीज़ें भी हैं। सबसे बुरी चीज़ है इसके वाइट कलर के एलोइस, जो कि काफ़ी गंदे हो जाते हैं और जल्दी से साफ भी नहीं होते, काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है इसको साफ़ करने में भी। और सबसे बड़ी दिक्कत है इसकी दूसरी है पैनल गैप्स। भाई इसमें इतने पैनल गैप्स है ना, और ये प्लास्टिक की टैंक होने के कारण इस पे इतने स्क्रैचेस पड़ जाते हैं ना, आप पूछो मत। इस पे काफ़ी स्क्रैच पड़ गए हैं अभी से पहले। और इसके ये देखो स्टिकरिंग्स, स्टिक पल्सर का स्टिकर तो ठीक है, लेकिन ये टैंक पैड है जो एक उतर गया है अभी से पहले। इसके जो स्टिकर्स हैं इसकी भी क्वालिटी वेरी लो है। आप इसकी बैक प्रोफाइल की तरफ ही चलते हैं, इसकी बैक लाइट काफ़ी अच्छी आती है, सुंदर दिखती है, टेल टाइडी मिल जाती है आपको इसमें। ये आपको इस बाइक में किक भी मिल जाती है एक सौ साठ सीसी होने बाद। अब तो बाइक को में किक भी रिमूव कर दी गई है, अपाची में भी नहीं आ रही। तो गाइस आपको एक सौ साठ सीसी में लगभग आपको एनएस में ही किक मिल रही है अभी तो। अभी आप इसमें तो गाइस ये इसकी कुछ लुक, जब आप गाड़ी को राइड बाइक को राइड करोगे तो आपको ऐसा कुछ व्यू मिलेगा जो कि काफ़ी अच्छा है, सुंदर है, आपको कभी ये दुख ही नहीं देगा। और ये आपकी बार लाइट्स जो कि काफ़ी अच्छी लगती है जब आप रात को इस बाइक को चलाते हो तो काफ़ी कूल लगता है। और सबसे बड़ी एक अच्छी चीज़ है इसमें साइड स्टैंड का टॉप फीचर मिल जाता है। आप जैसे ही बाइक को स्टार्ट करोगे, अगर आप बाइक को न्यूट्रल में, जैसे अभी ये गियर में पुट करूँगा मैं थोड़ी देर बाद, तो ये डायरेक्ट कट ऑफ इंजन बंद हो जाएगा इसका। तो देखना गाइस, अभी दिखा रहा हूँ मैं आपको, एक मिनट। ये तो मैंने हाथ से इंजन बंद कर दिया गाइस। बाइक को करते हैं स्टार्ट, अब दोबारा दिखाता हूँ मैं, एक मिनट। तो जैसे ही आपको बाइक गियर में डालोगे, ये देखो मैं गियर में डाला और बाइक बंद हो चुकी है। तो गाइस ये है अपनी बाइक की रियल लुक। इसमें सिर्फ आपको एलईडीज सिर्फ और सिर्फ बैकलाइट में ही मिलेगी।
और इसकी ये लाइट्स शायद एलईडी हैं, पता नहीं। एमआरएफ के टायर्स मिलते हैं इसमें 120 सेक्शन के 80 17 17 इंच की प्रोफाइल है। फ्रंट में मिलता है आपको 90 सेक्शन के टायर्स। एमआरएफ जिफर एमआरएफ जिफर के टायर्स आते हैं गाइस। इसमें एबीएस भी मिलता है आपको। इसकी गाइस इंजन की लुक्स पता नहीं कितनी अजीब सी है, मुझे तो काफ़ी अजीब सी लगती है इसकी लुक। और गाइस ये एक बाइक पड़ गई थी तो उसमें डेंट देखो, जो नीचे वाला था लेग गार्ड जिसको बोलते हैं, उसमें अभी से पहले गिरते ही गाइस इतना वीक है उसका। गाड़ी का वेट 155 किलो कुछ आता है, हाँ ऐसा ही आता है, डेढ़ सौ किलो कुछ की बाइक है ये। तो गाइस इसमें एक रेडिएटर भी आता है छोटा सा, जो इसको बोलते हैं ये बजाज वाले ऑयल कूल्ड इंजन। तो यहाँ आपका इंजन ऑयल फ्लो करता है और ये हवा के वजह से, हवा की उससे आपके इंजन को ठंडा करता है। आपको यहाँ पे 2021 में भी हेलोजन्स मिलती हैं, हेलोजन लाइट्स। 2021 में क्या गाइस, आपको 2023 में भी जो न्यू मॉडल आया हुआ है उसमें भी आपको हेलोजन से ही मिलती है। ये बी एस सिक्स मॉडल है गाइस, जो वाइट कलर में आया ही था उस टाइम पे, जिस टाइम पे मैंने परचेज की थी वाइट एलोइज में। ब्लैक कलर्स में अच्छा था काफ़ी ब्लैक। ये वाइट एलोइज पूछो मत गाइस, सबसे बड़ा डिसअपॉइंट करते हैं मुझे वाइट एलोइज। बाइक ओवरऑल काफ़ी अच्छी है, लेकिन ये मड वगैरह काफ़ी जल्दी इकट्ठी हो जाती है इसमें, ये चैन पे भी, और ये चैन का जो कवर है इसके ऊपर भी। और अभी तो मैंने इस पर ऑयल डाल दिया, नहीं तो इस चैन इसकी काफ़ी जरी हुई थी। इसमें पता नहीं का इस पीछे भी एबीएस रिंग आती है और फ्रंट में भी आती है, और एबीएस की वायर भी पीछे है। और कंपनी वाले बोलते हैं सिंगल एबीएस है, मुझे तो भाई डबल चैनल एबीएस लग रही है ऐसे, पता नहीं क्या ही लफड़ा इसका भी। ये अपनी ऑयल्स की तार थी। गाड़ी काफ़ी अच्छी है, बाइक काफ़ी अच्छी है। सॉरी गाइस, बाइक को थोड़ा चला के दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखो, बाइक में अगर आप चढ़ाई भी कर रहे हो, अगर आप फर्स्ट और सेकंड गियर में भी डाल दोगे ना तो गाइस ये बाइक बंद नहीं होती है, आप चलती रहेगी कंटिन्यूस अगर आप फ्लो में छोड़ते हो तो। अगर आप कहीं पे लोड है, और ये देखो इसकी ये पीछे से सीट खोलने वाला लॉक है, और इस पर पता नहीं इतनी डर्ट कैसे मिट्टी इकट्ठी हो गई है। बाइक की सीट खोल के दिखाता हूँ मैं आपको। काफ़ी अच्छा लॉक है ये भी, अच्छी जगह दिया हुआ है। तो ये टूल किट मिलती है आपको, एक ये हेल्थ किट मिलती है। हेल्थ किट और टूल किट के अलावा बजाज वालों ने मुझे हेलमेट भी दिया, और इसमें ये फ्यूज़ आते हैं आपके।
तो गाइस ये कुछ ऐसी सीट के नीचे से सीट को करते हैं बंद। एक मिनट गाइस, सीट को बंद कर देता हूँ पहले मैं। वो सीट ग्रीस लग गया यार, ये सीट का, सीट पे जो लोग तो उसका ग्रीस आ गया बाइक पे। देखो गाड़ी सीट को लॉक कर देता हूँ अच्छे से। और इसका जो ये फ्यूल कैंप है ना गाइस, इसे खोलने के लिए शुरू में मैंने इसको मैं पीट ओ, चाबी को मार रहा था, क्योंकि ये इसमें डल ही नहीं रहा था, क्योंकि इसमें जो ये लॉक है ना साइड में डाला हुआ है, तो इसका ये जो फ्यूल कैंप है ना लॉक, इसको बंद करने में और खोलने में भी काफ़ी मशक्क़त लगती है। अजीबो गरीब टाइप का लॉक दिया हुआ आपको ये। ओवरऑल बाइक चलने में काफ़ी अच्छी है, बाइक की हैंडलिंग बहुत ही अच्छी है। इस वाले में ज़्यादा गैप है गाइस और इस वाले स्विच बार में थोड़ा कम गैप है। तो ये अपने फ्यूल्स की पाइप है जो कि ये क्या बोलते हैं इसको, ऑयल की, इनमें ऑयल जाता है आपका, ब्रेक ऑयल्स। ये अपनी रियर साइड प्रोफाइल बाइक की साइड प्रोफाइल में आपको ये होप आपको वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी होगी तो please like that button, subscribe our channel. Thank you so much for watching our.